सो, आज हम करने जा रहे हैं हमारे अनसपोर्टेड सिस्टम के अंदर Windows 11 को अपग्रेड करने। तो हमको गूगल पर आ जाना है और यहाँ पर Windows 11 टाइप करके फर्स्ट लिंक पर क्लिक कर देना है। स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है हमको और यहाँ पे मल्टी एडिशन आईएसओ को क्लिक करके डाउनलोड नाउ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर हमको लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना है इंग्लिश, उसके बाद में कंफर्म कर देना है। फिर हमको यहाँ पर 64 बिट डाउनलोड पर क्लिक कर देना है। हमारी यहाँ पर आईएसओ फाइल डाउनलोड होने लग जाएगी जो कि 6.3 जीबी की हैगी। यहाँ पर ये हमारी ऑलमोस्ट डाउनलोड हो चुकी हैगी। फिर हमको हमारे फाइल मैनेजर के अंदर आना है और इसको एक्सट्रैक्ट कर लेना है। Okay, extract file three to four minute ले सकता है यहाँ पर ये। मैंने फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है। सो यहाँ पर ये हो चुकी है हमारी एक्सट्रैक्ट। सारी फाइल्स को हमको कॉपी कर लेना है और कॉपी करने के बाद सी में जाना है और यहाँ पर एक फोल्डर बनाना है Windows 11 के नाम से, विंडोज़ का डब्ल्यू कैपिटल। ओके, इसके अंदर पूरी फाइल जो है उसको पेस्ट कर देना है। Okay, depend on your processor कितना टाइम ले सकता है ये यहाँ पर कॉपी होने में। ओके, तो मैंने Windows 11 को यूज़ करा, बहुत स्मूथली वर्क कर रहा था मेरे सिस्टम के अंदर। और अगर आप प्लीज़ चैनल पर नए हो तो please like share and subscribe. So यहाँ पर ये ऑलमोस्ट कॉपी यानी सॉरी पेस्ट हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, आ, हम इसको बैक कर लेते हैं एक बार। यहाँ पर Windows 11। ओके, अब हम क्या करेंगे, CMD open करेंगे यहाँ पर रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पर, और यहाँ पर ये जो कमांड मैंने लिखी है यही टाइप करना है आपको, डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा। हेड एंटर करना है यहाँ पर हमको इसको। हेड एंटर करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा। उसके बाद में ये install विंडोज़ सर्वर पर हमको नेक्स्ट कर देना है। चेकिंग करेगा ये अपडेट्स को, चेकिंग Your PC. Okay, यहाँ पर इसको एक्सेप्ट कर लेना है। ओके, टर्म्स एंड कंडीशन है इनकी, लाइसेंस वगैरह। ओके, तो यहाँ पर हम इसको क्या करेंगे, एक्सेप्ट, नेक्स्ट कर देंगे इसको भी हम। गेटिंग अपडेट्स, मिनिमम इसके अंदर टू थ्री मिनट्स लग सकते हैं, depend on your internet speed. Okay, so यहाँ पर ये हो चुका है रेडी टू installation के लिए तैयार।
सो आप देखोगे यहाँ पर कुछ टाइम ले रहा है, ये हो गया। यहाँ पर आपको installation पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर ये installation पे जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर ये आपको install होने के लिए रीस्टार्ट होगा। ओके, तो यहाँ पर ये पूरा प्रोसेस कंप्लीट होने में मेरे को आधा घंटा लगा था और पंद्रह मिनट इसके। ओके, तो आप देख सकते हो Windows 11 मेरे सिस्टम में बिल्कुल स्मूथली वर्क कर रही है। ये मेरा सिस्टम है, आप देख सकते हो I seven four generation, okay, sixteen G B RAM और बढ़िया वर्क कर रहा है, एक्टिवेटेड। ओके, अब मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आपको वापस से कम बैक करना है आपके Windows 10 के अंदर तो आपको सिस्टम में जाना है और रिकवरी पर जाना है और यहाँ पे गो बैक, ओके, इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर for another reason, next, no thanks, next, next, यहाँ पर गो टू Windows 10 के अंदर। Okay, please like share and subscribe, और वो लाइक वाले बटन पे क्लिक करना हो, सब्सक्राइब वाले बटन पे। Thank you.